फ्रेंड्स, आज हम बात कर रहे हैं टाटा मोटर की और साथ में हम बात करेंगे tata steel की। फ्रेंड, जैसे कि आपको पता ही है, टाटा मोटर लगातार अपनी कंपनी को आगे लेके जाने के लिए, अपने बिजनेस को बढ़ाने के लिए लगातार एक के बाद एक बड़े निर्णय ले रही है और इसी से निकल के आया एक बहुत बड़ा एक फैसला। कंपनी ने बहुत बड़ा एक फैसला किया है और उसकी वजह से आने वाले समय में टाटा मोटर के बिजनेस पे क्या इफेक्ट पड़ सकता है और क्या इसके शेयर पे इसका इफेक्ट पड़ेगा, उसको हम जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। साथ में टाटा मोटर से दो अपडेट निकल कर आई है, उनको भी हम डिस्कस करेंगे और जानेंगे कि आगे और क्या भविष्य बन सकता है टाटा मोटर के शेयर में और आज इसमें बड़ी तेजी नहीं बन पाई तो उसके पीछे की वजह क्या है और टाटा मोटर का क्या भविष्य बन रहा है, क्योंकि काफ़ी समय से स्टॉक एक जगह पे ही है और उस वजह से लोग थोड़े से परेशान हो जाते हैं जब प्राइस नहीं बढ़ती है तो। तो हम उसको जानेंगे कि कहाँ से अब इसकी तेज़ी बनने की शुरुआत होगी, कौन सा इसका फ्रेश ट्रिगर बनने वाला है। tata steel ने भी एक बड़ा निर्णय लिया है और tata steel के शेयर में काफ़ी अब तेज़ी की संभावना बन रही है, जो उसके टेक्निकल लेवल क्या बता रहे हैं, क्या बड़ी तेज़ी बनने वाली है या फिर यहाँ से गिरावट हो सकती है, क्योंकि ऑलरेडी अपने फिफ्टी टू वीक के हाई के आसपास ही है। तो क्या यहाँ से प्रॉफिट बुकिंग की वजह से गिरावट हो सकती है, क्या इस लेवल पे tata steel में एंट्री की जा सकती है, वो सारी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिल जाएगी। तो अगर आपने tata steel में इन्वेस्टमेंट किया हुआ है या टाटा मोटर में आपका इन्वेस्टमेंट है तो आपको ये पूरा वीडियो देखना चाहिए। अगर आप दोनों स्टॉक में से किसी में इन्वेस्टमेंट करना चाहें तो भी आपको ये वीडियो देखना चाहिए। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल Online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, सबसे पहले हम टाटा मोटर के कारोबार को देख लेते हैं। आज टाटा मोटर का स्टॉक 331 पर ओपन हुआ और दिन भर की यही हाई थी। यहाँ से फिर गिरावट हुई और ये लो में चला गया 321 के और एंड में जो क्लोजिंग आई है वो है 322.85 पर, करीब 2.21% डाउन पर। यानी इसमें माहौल गिरावट जैसा ही लग रहा है, क्योंकि थोड़ा बाजार अब निगेटिव बना हुआ है, प्रॉफिट बुकिंग काफ़ी चल रही है बाजार में। फ्रेंड्स, कारोबार एक जैसा ही चल रहा है। अगर हम इसके एक महीने पहले के कारोबार को देखेंगे तो 15 करोड़ के आसपास था। उस समय इसमें आओ बहुत अच्छी तेज़ी थी और माहौल पॉजिटिव था। लेकिन एक सप्ताह पहले इसका 6 करोड़ का कारोबार था, कल भी इसका 5 करोड़ का कारोबार था और आज भी 5 करोड़ का कारोबार है। तो एक जैसा ही कारोबार हो रहा है और स्टॉक फिलहाल स्टेबल बना हुआ है। लेकिन अब आइए एक दमदार न्यूज निकल कर। टाटा मोटर का ग्लोबल बिजनेस आपको पता ही है जेएलआर का है और जेएलआर ने आने वाले समय में अपने खर्च में कटौती करने की रूपरेखा तैयार कर ली है और इसके तहत उन्होंने अपने 2000 कर्मचारियों की कटौती करने का विचार किया है। यानी खर्च में कटौती करनी है, इसके लिए ज़रूरी है कि कहीं से भी ऐसे निर्णय लिए जाए जिसकी वजह से जो कंपनी के ऊपर जो खर्च का बर्डन आ रहा है उसको कम किया जा सके। तो इसी के तहत एक बड़ा निर्णय लिया गया कि 2000 कर्मचारियों की कटौती की जाएगी, जिसकी वजह से काफ़ी पैसों की बचत होने वाली है जेएलआर के बिजनेस को। जेएलआर के करीब 37,000 एम्प्लॉय है, उसमें से 30,000 एम्प्लॉय ऑल सिर्फ यूके में है। तो इस तरह से अब कंपनी चाहती है कि उसमें से 2000 कर्मचारियों की कटौती कर दी जाए। और फ्रेंड्स, इससे कारोबार पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ने वाला है, क्योंकि आपको पता ही है लगातार नई लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के ऊपर कामकाज चल रहा है, जिसकी वजह से अब मैन पावर की जरूरत बहुत कम पड़ रही है। और इस वजह से जो ये 2000 कर्मचारी कम की जाएंगे उसकी वजह से कारोबार में कोई इफेक्ट पड़ने वाला नहीं है। और दूसरी बात फ्रेंड्स, जेएलआर ने अब निर्णय ले लिया है कि आने वाले समय में अपना पूरा कारोबार इलेक्ट्रिक व्हीकल ही बनाएगी कंपनी और बाकी सारे प्रोडक्शन बंद कर देगी। इसके लिए उन्होंने अपने ऑलरेडी बजट की भी घोषणा कर दी है। तो जेएलआर अपने इलेक्ट्रिक व्हीकल के बिजनेस के लिए 2.5 बिलियन पाउंड की बजट की घोषणा कर चुका है और इसके तहत अभी नए कारोबार को, इसके पूरे कारोबार को सेटअप किया जाएगा और फिर पूरे जोर शोर के साथ में इलेक्ट्रिक बिजनेस में वो जाएंगे। और आने वाले समय में जेएलआर का पूरा जितना लग्जरी बिजनेस है वो सब इलेक्ट्रिक व्हीकल में परिवर्तित हो जाएगा। तो एक बड़ा निर्णय लिया गया है टाटा मोटर के ग्लोबल बिजनेस जेएलआर की तरफ से, यानी अपने खर्च में कटौती की जाए। और टाटा मोटर लगातार ये जो कोशिश कर रहा है अपने खर्च में कटौती करने की, और इसी वजह से आने वाले समय में टाटा मोटर में बहुत ज़्यादा तेज़ी बन सकती है। और फ्रेंड्स, कंपनी ने जो निर्णय लिया है कि आने वाले तीन साल में कंपनी को डेप्थ फ्री करना है, तो इसकी तरफ ये पहला कदम है। और इसी को लेकर अम्बित कैपिटल के एनालिस्ट वासुदेव बनर्जी का कहना है कि यह कदम टाटा के कॉस्ट कटिंग के फॉर्मूले को अपने आगे बढ़ाएगा और कंपनी अपने आप को अच्छे से आगे बढ़ा पाएगी, यानी उनकी तरफ से इसको वेलकम किया गया निर्णय को। और फ्रेंड्स, सुमित बागड़िया ने भी फिर से इसको लेने की सलाह दी है। उन्होंने 330 के आसपास इसको खरीदने की सलाह दी हुई है और उनका कहना है कि राकेश झुनझुनवाला का ये मजबूत स्टॉक है और आपको 210 का स्टॉप लॉस लगा के इसको खरीद लेना चाहिए। 365 का उन्होंने टारगेट दिया है सुमित बागड़िया ने। और फ्रेंड्स, सबसे बड़ी बात और अपडेट निकल कर है उसको भी हम डिस्कस करेंगे। फ्रेंड्स, टाटा मोटर के स्टॉक में वॉल स्ट्रीट के सबसे बड़े हेज फंड मैनेजर भी गलत साबित हो गए। हेज फंड रेनेसांस टेक्नोलॉजीज, जो कि अपने क्लाइंट को बेहतर रिटर्न देने के लिए जाने जाते हैं, और वो भी टाटा मोटर में चूक गए हैं। अपने आप को इस क्षेत्र के वो राजा मानते थे, लेकिन इस बार उनसे गलती हो गई। उनको आने वाले समय में टाटा मोटर में बड़ी रैली का अंदाज़ा नहीं था और हेज फंड रेनेसांस ने दिसंबर क्वार्टर थ्री के दौरान ही बड़ी तेज़ी से कुछ समय पहले ही करीब eight lakh fifty two thousand six hundred share Tata motor के बेच दिए और अपना प्रॉफिट बुक कर लिया। और उन्होंने अपनी होल्डिंग की करीब वन थर्ड शेयर बेच दिए टोटल। फिर तेज़ी का तूफान आया और टाटा मोटर के इस तेज़ी से वो छूक गए। तो इतना बड़ा हेज फंड वो भी इस बात को नहीं जान पाया कि आने वाले समय में टाटा मोटर के शेयर में बड़ी तेज़ी बनने वाली है। और इस इस साल में करीब टाटा मोटर ने 80 परसेंट का रिटर्न दे दिया है। इसके पीछे वजह है जेएलआर का फ्री फ्लो कैश और साथ में आने वाले समय में कंपनी को कर्ज मुक्त करने का जो सपना देखा गया है। और एनालिस्टों का कहना है कि इसी वजह से टाटा मोटर का डोमेस्टिक पैसेंजर व्हीकल और कमर्शियल व्हीकल का बिजनेस लगातार इंप्रूव हो रहा है और इस वजह से आने वाले समय में और ज़्यादा इसमें तेज़ी की संभावना बन रही है। टाटा मोटर जिस तरह से कारोबार कर रही है और जो अपने निर्णय ले रही है, आने वाले समय में इसके स्टॉक में बहुत बड़ी तेज़ी बनेगी। लेकिन अच्छी न्यूज़ को भी निगेटिव तरीके से पेश किया जाता है और आज जो पॉजिटिव माहौल था उसको भी निगेटिव इस वजह से बना कि टाटा मोटर अपने कर्मचारियों की कमी कर रहा है, तो इसको एक निगेटिव तरीके से पेश किया जाता है और उसका असर ये होता है कि उसमें गिरावट होती है। लेकिन ये एक्चुअल में पॉजिटिव निर्णय है, ये एक दूरगामी रणनीति है टाटा मोटर की, यानी आने वाले समय में कॉस्ट कटिंग के द्वारा अपने प्रॉफिट को बढ़ाया जा सकता है, तो इसलिए एक बड़ा निर्णय लिया गया है। अब हम चलेंगे tata steel की तरफ फ्रेंड।
tata steel के कारोबार को देख लेते हैं। स्टॉक ओपन हुआ सेवन हंड्रेड पर, हाई बनाई सेवन हंड्रेड इलेवन की और लो में चला गया सिक्स हंड्रेड नाइन्टी फोर के, और एंड में जो क्लोजिंग दी है वो है six hundred ninety five point five five पर, करीब zero point one eight percent down पर, यानी फ्लैट क्लोजिंग है। और इसके पीछे वजह बाजार की गिरावट, बाजार में प्रॉफिट बुकिंग थी, सेंसेक्स में भी गिरावट हुई, उस वजह से स्टॉक में भी गिरावट हुई, वरना आज पॉजिटिव था। और सबसे बड़ी बात, tata motors ने 26 मार्च 2021 को अपने शेयर होल्डर की मीटिंग बुलाई है, जिसमें वो बमनीपाल स्टील और साथ में tata steel बीएसएल, जो कि पहले भूषण स्टील नाम से जाना जाता था, उनका मर्जर tata steel में करने के लिए मीटिंग बुलाई गई है। और इस वजह से माहौल तेजी का बना हुआ है, यानी ये दो कंपनियां भी tata steel का एक भाग बन जाएगी आने वाले समय में। और फ्रेंड्स, अगर कारोबार की बात करेंगे तो एक तरीके एक जैसा ही कारोबार चल रहा है इसमें। एक महीने पहले करीब दो दो करोड़ का इसमें कारोबार था, एक सप्ताह पहले एक करोड़ था, कल भी इसका एक करोड़ का कारोबार हुआ और आज भी एक करोड़ का कारोबार हुआ, तो एक जैसा ही कारोबार चल रहा है tata steel में। अगर हम इसके टेक्निकल लेवल की बात करेंगे तो मूविंग एवरेजेस बुलिश निकल के आ रहा है डेली लेवल पर, टेक्निकल इंडिकेटर्स बुलिश है और मूविंग एवरेजेस क्रॉस ओवर वो भी बुलिश है। और वीकली लेवल की बात करेंगे तो मूविंग एवरेजेस बुलिश है, टेक्निकल इंडिकेटर्स वो भी बुलिश है और मूविंग एवरेजेस क्रॉस ओवर वो भी बुलिश है, तो एक सप्ताह तक भी इसमें तेजी बनी रहेगी। मंथली लेवल की बात करेंगे तो मूविंग एवरेजेस बुलिश है, टेक्निकल इंडिकेटर बुलिश है और moving averages cross over neutral, इसका मतलब tata steel में आने वाले समय में तेजी जारी रहेगी। अगर हम इसके पिवट लेवल की बात करें तो फ्रेंड्स, यहाँ से अगर गिरावट होती है तो पहला जो सपोर्ट है वो सिक्स हंड्रेड सिक्सटी फोर का है, उससे नीचे स्टॉक जाएगा तो सिक्स हंड्रेड फोर्टी एट तक जाएगा और तीसरा सपोर्ट है वो है सिक्स हंड्रेड सिक्सटीन, तो ये वापस गिरावट में छः सौ सोलह तक जा सकता है। और तेजी बनी तो पहला टारगेट है इसका सेवन हंड्रेड टेन का, उससे अगर स्टॉक दौड़ेगा तो फिर जाएगा सेवन हंड्रेड फोर्टी तक और उससे आगे स्टॉक दौड़ेगा तो फिर जाएगा सेवन हंड्रेड फिफ्टी सिक्स तक। तो ये अभी शॉर्ट टर्म में ये सात सौ छप्पन तक जा सकता है। तो अगर आपको इसमें इन्वेस्टमेंट करना है तो आप स्टॉप लॉस लगा के ले सकते हैं, आने वाले समय में आपको इसमें अच्छा प्रॉफिट मिल सकता है। और जिस तरह से ये मर्जर होगा फिर कंपनी और बड़ी बन जाएगी तो प्रॉफिट और ज़्यादा मिल पाएगा। स्टॉक दोनों मजबूत लग रहे हैं, टाटा के दोनों खिलाड़ी है, आप इन्वेस्टमेंट दोनों में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एक बार एडवाइस ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.